एक तरफ केंदी सरकार और राज सरकार स्वच्छ भारत अभियान को लेकर बहुती गंभी नजर आती है वहीं दूसरी और ये ताजा इस्तितियां बया कर रही है कि निचले स्थर पर ये अभियान कितना असरकारक है ये नजारा है बलोदा बजार नगर पालिका की ठीक सामने का जहां एक हफते से सफाई पकवाड़ा चलाया जा रहा है और मुखी नगर पालिका अधिकारी की आखों के सामने का इद्रश्य उन्हें नहीं दिखाई दे रहा है 36 गण में स्वाइन फ्लू से अभी तक कई लोगों की मौत हो गई है इसके बावजूद मुखी नगर पालिका अधिकारी सफाई के नाम पर लाखों की राश्य निकाल रहे और क्रियानवन शून्य है लोगों ने इस पर सवाल उठाया है कि क्या यही सफाई पकवाड़ा है जब इस तरह शास्किय कार्याले के सामने पस्री गंदगी की खबर ग्लिप्स.in ने दिखाई तो इस खबर को देखने के पाद जिला प्रशासन ततकाल हरकत में आया ग्लिप्स.in की खबर का असर यह हुआ कि बलोदा बजर कलेक्टर राजेश सिंग्राणा ने फोरण इस पर संग्यान लिया और कहा कि सवच्चता को लेकर अधिकारी करमचारियों की लापरवाही बरदाश्ट नहीं की जाएगी सवच्चता में कहीं चूक हुई तो ततकाल कारवाही होगी पंचायतों को और सवच्च रखने के लिए सवच्चालियों का नहीमित उप्योग करने के लिए प्रेडित करने के लिए आम नागरिकों को जावरू करने के लिए अभियान भी चल रहा है 15 दिन का पकवाड़ा है उसमें हमने जो दल बनाए है विभिन स्थरों पर जिला स् स्थर में औरॹंचाय स्थर में उनके द्वारा सित्थ दीज्फ निग्रानी के लिए उवीडिये हैं और बीजबी इसमें 55 दर्म जाकर जल पर मॉयाना और उल्यांकन की केज किया जा रहा है और जहां पर कमी मिलती है उनको दिशाने देश और उसमें आउशक कारवही की निदेश करें जाड़ेगा और इसमें मेरा यही कहना रहेगा आपके माध्यम से भी कि सभी लोगों को इस अभ्यान से जोडने में जो जिलास तरपरा भी हम सब्सक्रावारा गतिवरी चल रही है उसमें अधिक से भी लोगों को जोड़ें ताकि स्वच भारत अभियान और स्वच्चता ही सेवा अभियान को हम सफलता की तरफ रेदें